Angels Army, Angels Army.
पिछले पाँच दिनों में हम माता मरियम के साथ यीशु के आने पर आनंदित हुए और परमेश्वर की स्तुति की, उन सभी के साथ जिन्होंने यीशु को दुनिया के उद्धारक की तरह पहचाना। अब क्रिसमस के लिए सिर्फ पाँच ही दिन बचे हैं। जैसे जैसे उनके जन्म का पर्व नजदीक आ रहा है, आइए हम इस संसार की प्रकाश यीशु को अपनाते हैं और उनकी अच्छाई की प्रकाश की मदद से हमारे दिल में बसे पाप के अंधकार को दूर करते हैं। आज हम यीशु को योर्दान नदी के तट पर देखेंगे, जहां यूहन्ना बपतिस्मा दाता लोगों को बपतिस्मा दे रहे थे। कौन थे यूहन्ना? यीशु के लिए मार्ग तैयार करने के लिए आए थे। वह सभी को मसीहा की प्राप्ति करने के लिए तैयार करने और यह घोषणा करने कि यीशु इस संसार का दीपक है। यह वह इंसान थे जो खुद को यीशु के जूते खोलने के भी लायक नहीं मानते थे, लेकिन यीशु ने यूहन्ना को स्त्री द्वारा जन्मे हुए सबसे महान माना और नम्रतापूर्वक उनके सामने खड़े होकर बपतिस्मा लेने की प्रतीक्षा की। यीशु के पानी से ऊपर आते ही एक बहुत बड़ा चमत्कार हुआ। स्वर्ग के द्वार खुले और एक कबूतर के रूप में परमात्मा प्रकट हुए और यह आकाशवाणी हुई, यह मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं अत्यंत प्रसन्न हूं। दोस्तों, यीशु ने कभी कोई पाप नहीं किया था। उन्हें बपतिस्मा की कोई जरूरत नहीं थी। फिर भी क्या आप देख सकते हैं कितनी विनम्रता और इज्जत के साथ वे यूहन्ना के आगे सर झुकाकर खड़े हैं। हमें सभी के साथ सम्मान के साथ पेश आना चाहिए, चाहे वो हमसे बड़े हो या छोटे। यीशु की तरह हमें दूसरों को अपने से अच्छा समझकर उनका सम्मान करना चाहिए। ऐसा करने से पवित्र आत्मा हमारे दिल में बसते हैं। हमारे घटने से यीशु बढ़ेंगे। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा हम पर प्रसन्न होंगे। प्रार्थना। बाल यीशु, मुझे सभी के साथ सम्मान से पेश आना और उनमें केवल अच्छाई देखना सिखाए। यूहन्ना अध्याय तीन छंद तीस। अवश्य है कि वह बढ़े और मैं घटूं।
आज की गतिविधि, हम सभी के अपने जिद है। मैं पहले, मुझे सबसे बड़ा हिस्सा चाहिए, मैं हमेशा सही हूँ और मैं हर समय जीतना चाहता हूँ। आइए आज से बदलाव की कोशिश करते हैं। दूसरों की इच्छा का सम्मान करके सभी को उचित मौका देते हैं।
Angels Army. Angels Army.